दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपकी अपने चैनल रियल क्विक अनलिसिस पर चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की आपको शायद पता हो वर्ष 2023 तक इसराइल में दुनिया का सबसे बड़ा डिसेलिनेशन प्लांट लगाए जाना है रिवर्स आस्मोसिस की तक्नीक पर काम करने वाला यह प्लांट समुद्र के खारे पानी को मीठे पानी में बदल देगा यह प्लांट इसराइल की डिसेलिनेशन की कैपिसिटी को 35 प्रतीशद बढ़ाने वाला है भविश में सुखे की समस्या से निपटने के लिए इसराइल कोशिश कर रहा है कि वर्ष 2030 तक उसके खारे पानी को मीठा बनानी की चमता डबल हो जाए इस तो और एक भी प्लांट को बनाने के लिए तीन ग्रूप्स ने अपनी अपनी बिट दाखिल कराई थी जिन में से एक ग्रूप का नाम था इसराइली हचीसन वाटर कमपनी जो हौंग कॉंग में से चाइनीज कमपनी हचीसन की ही एक इसराइली साका है लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि यह डिसैलिनेशन प्लांट उस एर बेस के पास बनाये जाना था जहाँ पर अमेरिका और इसराइल मिलकर मिसाल टेस्ट करते हैं अब आपको समझा गया होगा कि यह प्लांट ना केवल इसराइल के इंफ्रस्ट्रक्चर और स्ट्राइजिक द्रस्ती से बहुत महत्पूर है और क्यों चीनिस प्लांट में इतनी रुची ले रहा है अब आप ही पताएं कि इसराइल और अमेरिका को यह बात हजम होनी चाहिए थी कि जिस आलाके में हाइली कॉन्पिडेंशियल टेस्ट किये जाते हैं वहाँ पर चीन भी आकर बढ़ जाए जबकि इस प्लांट का निर्मान कौन करेगा इस बारे में अंतिम निर्ना इसराइल को ही लेना था लेकिन कुछी दिनों पहले अमेरिका की विदेश सचिव ने करी इसराइल की यात्रा और उन्होंने बिना इस प्लांट के नाम लिए साफ कर दिया कि यदि चीन इसराइल के इंफरेश्ट्रक्चर अथवा कम्निकेशन सिस्टम में हिस्सा ले लेता है तो अमेरिका के लिए इसराइल के साथ सहीव करना मुश्किल हो जाएगा जाहे रहे इसराइल को अमेरिका की बास समझ आ गई और उसने आज निर्ना भी ले लिया है जिसके अनुसार सौरेग भी डिसेलिनेशन प्लांट का निर्मान करने का ठेका इसराइल की ही लोकल कमपनी IDE टेकनोलोजी को दे दिया गया है इसराइल के एनर्जी मिनिस्टर के अनुसार IDE टेकनोलोजी के दुआरा पेश किया गया ओफर सबसे सस्ता और बहतरीन था और फाइनल स्टेज में पहुँची चीन की कमपनी भी उसे मैच नहीं कर पाई हाला की इसराइल के मंत्री काया स्टेटमेंट चीन के लिए संत्वना का काम कर सकता है लेकिन आपको पॉइंट समझ आ गया होगा ऐसे होनी की सम्मावना बेहत कम है कि चीन ने अपने आफर में कोई कमी छोड़ी हो वैसे भी खारे पानी को मीठा बनाने से ज़्यादा चीन को इस प्लांट की स्ट्रेटिजिक लोकेशन में इंट्रेस्ट था अब जब की चीन की कमपनी को रिजेक्ट करके इसराइल की कमपनी को प्रोजेक्ट मिल गया है निश्चत रूप से ये अमेरिका के लिए एक राहत भरी खावर है क्योंकि उसके विदेश सचिप की यात्रा के महज दर्स दिनों के भीतर इसराइल ने अमेरिका की बात मान ली है यहां तक की चीन को भी भनक लग गई थी कि अब उसकी साजिस पर अमेरिकन तलवा लटक चुकी है इसलिए तो अमेरिकी विदेश सचिप की यात्रा के ठीक बात इसराइल में इस दिन चाइनीज दूदवास ने कहा था कि उसे इसराइली दोस्थनों पर भरोसा है और चीन अप्रेक्छा करता है कि इसराइल कोरोनो वायरस के साथ साथ पίοलिटिकल वाइरस को भी परास्थ करेगा वेसे इसराइल के भविश के लिए भी यह अच्छा है कि वे बैक डोर से चाइनीज एंट्री को बंद करे यहां तक कि इसराइली विद्वानों का कहना था कि इसराइल और अमेरिका की दोस्ती के इत्यास में पहली बार अमेरिकी ट्रम प्रशाशन इसराइल की आइडियोलोजी को इतना अधिक सपोर्ट कर रहा है लेकिन फिर भी इसराइल चीन से करीब जा रहा है शायद आपको जानकारी होगी कि बैल्ट एंड रोड इनिशेटिफ के अंतरकत चीन इसराइल के हैफा और अस दोद में बंदरगहा का निर्मान कर रहा है और तेल अभीब का लाइट रेल प्रोजेक्ट भी बी आर आई में शामिल है बात इंफ्रोस्ट्रक्चर तक ही सीमित रह जाती तो ठीक होता लेकिन चीन को पता है कि इसराइल टेक्नोजी इनोवेशन का हब है इसलिए इसराइल से जुड़कर चीन को बहुत लाब होता हुआ दिखाई भी दे रहा है चीन जिस सौ सालों की साज़िश पर काम कर रहा है उसमें अमेरिका को हराने के लिए चीन साफ तोर पर इसराइली कंदे का इस्तमाल करता हुआ देखा जा सकता है चलिए जो हुआ से हुआ यह अच्छा है कि अब इसराइल ने अमेरिका और चीन में से अमेरिका का चुनाओ कर लिया है जाहर है यह बाद चीन को नागवार गुजडेगी इसलिए आगे के समय में चीन इसराइल की रहा में रोड़े अटकाने की कोशिच जरूर कर सकता है अब साफ तो निकल गया चीन चाहे जितनी लकीर पीट सकता है इसी बीच आप सभी को पता है कोरोना टेक्स ने पटने के लिए भारत और इसराइल ने एक दूसरी के साथ कंदे से कंदा मिलाने का नरने लिया है भारत में इस्तित इसराइली दूतवास के अनुसार दोनों देशों के वेग्यानिक मिलकर ऐसी कोरोना वायरस टेस्टिंग पिट का विकास कर रही है जो कुछी मिनिट्स के में विश्वस्नी रिजल्ट दे देगी इंडिया और इसराइल के बीच बढ़ता हुआ वेग्यानिक सायोग हम सभी के लिए प्रशनिता का विस्से है लेकिन अभी जब भारत और चीन के बीच एले सी पर तनाव बढ़ा हुआ है यह सुनने में अच्छा लगता है कि इसराइल ने पहली बार भारत के दुश्मन को मज़ा चपाया है आप सभी को पताए इसराइल जितना चीन के प्रफाव से मुक्त रहेगा भारत के भविश्र के हिसाब से उतना ही अच्छा रहेगा यह हम सबी बिल्कुल नहीं चाते हैं कि जब भारत चीन का विवाज छड़े तो इसराइल तथस्त होकर चीन का साथ दे इसलिए जो हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है चीन की ऊपर इसराइल की कम होती निर्वरता भारत के लिए एक संतोश प्रत भटना करम है तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो आई होप आपको हमारा आज का टॉपिक पसंद आया हो यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके शेर जरूर कीजिए साथी हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भ भी ले सकते हैं थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स